So hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ इस प्रकार का star pattern फॉर्म करने वाले हैं जिसमें हम प्रिंट करेंगे अल्फ़ाबेट एक्स को। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग को एक चीज़ बताना चाहता हूं, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो जाके चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए। हमारे पास में यहाँ पर दो प्लेलिस्ट है, जिसमें से एक प्लेलिस्ट का नाम है star pattern प्रोग्राम्स, जिसमें हमने ऑलरेडी इलेवन टू ट्वेल्व वीडियोज़ जो हैं वो अपलोड कर दिए हैं। तो आप इन्हें प्रैक्टिस करके अपने बेसिक सी कंसेप्ट जो है वो क्लियर कर सकते हैं। हमारे पास में एक और प्लेलिस्ट है जिसका नाम है बेसिक सी प्रोग्राम्स। तो इस प्लेलिस्ट के अंदर हमारे पास में जो प्रोग्राम्स हैं वो है आर्मस्ट्रॉन्ग नंबर के program, factorial of a number, then उसके बाद में सम ऑफ नेचुरल नंबर। तो ये सारे प्रोग्राम्स जो हैं बेसिक सी प्रोग्राम्स, ये सारे प्रोग्राम्स जो हैं वो इस प्लेलिस्ट के अंदर इंक्लूडेड हैं। तो आप इन्हें प्रैक्टिस कर सकते हैं। मैं आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा। अब कोड लिखने के लिए सबसे पहले हम Vs code को यूज़ करेंगे। देन उसके बाद में यहाँ पर हम इसे ओपन कर चुके हैं। अब यहाँ पर हम फाइल पर जाएंगे, देन ओपन फोल्डर पर क्लिक करेंगे एंड हमारा फोल्डर जो है वो डेस्कटॉप पर है तो हम डेस्कटॉप पर जाएंगे। देन यूट्यूब क्वेश्चन नाम का जो फोल्डर है उसके अंदर star pattern प्रोग्राम्स नाम का जो फोल्डर है उसे हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ओके, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारा फोल्डर जो है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब इसके पहले हमने और भी प्रोग्राम्स जो हैं वो किए हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारे पास में लगभग इलेवन टू ट्वेल्व प्रोग्राम्स जो हैं वो हमने कर रखे हैं यहाँ पर। तो इनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप इन्हें वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम एक फाइल क्रिएट करेंगे जिसका नाम हम देंगे पैटर्न थर्टीन डॉट सी। यहाँ पर हमारी फाइल जो है वो क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम करेंगे क्या, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ सी लिख लेंगे। मतलब जो भी सी प्रोग्राम को लिखने के लिए बेसिक स्ट्रक्चर होता है वो हम यहाँ पर लिख लेंगे। तो सबसे पहले आती है हेडर फाइल्स। तो सबसे पहली हेडर फाइल होगी हमारी hashtag include S T D I O dot H. Then second header file होगी हमारी यहाँ पर hashtag include conio dot H. Then main function का डिक्लेरेशन होगा यहाँ पर। Okay, then open and closing curly braces, return zero. Okay, then उसके बाद में अब यहाँ पर हम सबसे पहले हमारे बेसिक स्ट्रक्चर को समझेंगे। तो जो हमारी पहली हेडर फाइल है वो होती है standard input output header file. इस हेडर फाइल के अंदर सारी इन्फॉर्मेशन इंक्लूड होती है इनपुट एंड आउटपुट ऑपरेशंस के बारे में। देन सेकंड हेडर फाइल आती है हमारी console input output header file. इस हेडर फाइल के अंदर हमारे सारे printf function, scanf function, getch function, ये जो भी फंक्शन है ये सारे फंक्शन जो है वो इंक्लूड होते हैं। देन आता है मेन फंक्शन का डिक्लेरेशन, जो कि होता है main entry point of the C program. उसके बाद में हम यहाँ पर करते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन। जो भी लॉजिक इंप्लीमेंटेशन होता है वो होता है हमारा दोनों open and closing curly braces के अंदर। ओके, अब यहाँ पर हम वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे इंट लाइंस। लाइंस इसलिए क्योंकि जो हमने अभी पैटर्न देखा था वहाँ पर हमारे पास में कुछ नंबर ऑफ लाइंस थे जिसके बिहाफ पर हमने वो पैटर्न प्रिंट किया था। ओके, और यहाँ पर हम लिखेंगे अब प्रिंटफ फंक्शन के थ्रू एक मैसेज प्रिंट करेंगे हम यहाँ पर, enter the number of lines. Okay, then उसके बाद में हम यहाँ पर स्लैश एन का यूज़ करेंगे। स्लैश एन एक एस्केप सीक्वेंस ऑपरेटर होता है जो हमारा कर्सर नेक्स्ट लाइन पर लाकर देता है। अब स्कैनएफ फंक्शन का यूज़ करेंगे एंड यहाँ पर आज हम format specifier percent D use करेंगे क्योंकि हमारा जो लाइंस वेरिएबल है वो इंटीजर डेटा टाइप के अंदर स्टोर है। उसके बाद में हम यहाँ पर एम्परसेंट साइन का यूज़ करेंगे या फिर एड्रेस ऑफ ऑपरेटर, जिसके थ्रू यहाँ पर हम लाइंस वेरिएबल के अंदर हमारा जो नंबर ऑफ लाइंस है उसका वैल्यू इनपुट ले लेंगे। ओके, अब यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, दो लूप लगाने वाले हैं, एक होगा आउटर लूप एंड एक होगा इनर लूप। ओके, अब दोनों लूप हमारे फॉर लूप होने वाले हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे for int I equals to zero, then I is less than lines, then I plus plus. Okay, then उसके बाद में एक इनर लूप लगाएंगे हम यहाँ पर for int j equals to zero, j is less than lines, j plus plus. अब यहाँ पर हम समझेंगे जो हमारा आउटर लूप है वो किस लिए रन होने वाला है, वो होगा हमारा रन रोज के लिए, एंड जो इनर लूप है वो रन होगा हमारा कॉलम्स के लिए। ओके, अब यहाँ पर हमें क्या करना है, जो हमें star pattern प्रिंट करना था उस star pattern में कहीं कहीं पे स्पेसेस थे एंड कहीं कहीं पर जगह पे हमारे पास में स्टार्स थे। तो अब कंडीशंस देंगे हम यहाँ पर, जिसमें हम देखेंगे कि हमें स्टार कहाँ प्रिंट करना है, स्पेसेस कहाँ प्रिंट करना है। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेप वन में देखेंगे हम यहाँ पे, तो हमने यहाँ पर क्या किया है, रोज एंड कॉलम्स को डिफाइन कर दिया है पोजीशन से। मतलब यहाँ पे हमने क्या दे दिया है, उन्हें नंबर्स दे दिए हैं कि जीरो वन टू थ्री फोर ये हमारे पास में नंबर्स हैं और हमें ये पोजीशंस पे स्टार प्रिंट्स करना है, ये पोजीशन पे हमें क्या करना है, स्पेसेस प्रिंट करना है। अब स्टेप टू में हम देखेंगे कि हमें कहाँ कहाँ पर स्टार प्रिंट्स करना है एंड कहाँ पे हमें स्पेसेस प्रिंट करना है। मतलब हम यहाँ पे क्या देखने वाले होंगे, जैसे जैसे हमारा आई का वैल्यू वेरी हो रहा होगा, मतलब जैसे जैसे हमारा रो का वैल्यू जो है वो वेरी हो रहा है, वैसे वैसे हमारा कॉलम का वैल्यू क्या है। ओके, मतलब जे का वैल्यू क्या है। तो जहाँ हमारा आई इक्वल्स टू जीरो है वहाँ पर हमें जे की पोजीशन कौन कौन सी चाहिए, जहाँ पर हमें स्टार प्रिंट करना है जीरो एंड फोर। जहाँ हमारा आई इक्वल्स टू वन है वहाँ हमें चाहिए वन एंड थ्री। जहाँ हमारा आई इक्वल्स टू टू है तो वहाँ हमें चाहिए टू, सेकंड पोजीशन चाहिए हमें जे की, जहाँ पर हमें स्टार प्रिंट करना होगा। देन जब हमारा आई इक्वल्स टू थ्री है तो हमें चाहिए वन एंड थ्री। देन उसके बाद में जब हमारा आई इक्वल्स टू फोर है तब हमें चाहिए जीरो एंड फोर। ओके, अब इसी चीज़ को अगर हम रेंज के फॉर्म में देखें तो हम इसे कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। जब हमारा आई का वैल्यू जीरो है तो हमें जे का वैल्यू क्या क्या चाहिए था, जीरो एंड फोर। तो हमें रेंज के फॉर्म में कैसे लिखेंगे हम इसे, j equals to equals to zero, then और ऑपरेटर का यूज़ करेंगे हम यहाँ पर and j equals to equals to four, क्योंकि हमें जीरो पे चाहिए और फोर पे चाहिए। अगर हम एंड ऑपरेटर का यहाँ पर यूज़ करते हैं तो हमें जीरो से लेकर फोर तक मिलता है यहाँ पर। ओके, देन उसके बाद में हम यहाँ पर आई इक्वल्स टू जब हमारा वन है तो हमें कहाँ पर स्टार चाहिए, j equals to equals to one और j equals to equals to three. जब हमारा आई का वैल्यू टू है तो हमें कहाँ चाहिए, j equals to equals to two पर चाहिए। जब हमारा आई इक्वल्स टू थ्री है तब हमें कहाँ चाहिए, j equals to equals to one.
And j equals to equals to three. Okay, then उसके बाद में हमारे पास में जब i equals to four है तब हमें कहा चाहिए j equals to equals to zero and j equals to equals to four, मतलब और ऑपरेटर का हमने यहाँ पर यूज़ कर रखा है। ओके, अब स्टेप थ्री के तरफ हम जब बढ़ते हैं, जो पार्ट हमने यहाँ पर हाईलाइट किया है वो पार्ट हमारा हाईलाइट कर रहा है कंडीशन वन को। ओके, एंड जो हमारा सर्कल किया हुआ पार्ट है वो हमारा हाईलाइट कर रहा है कंडीशन टू को। ओके, तो अब यहाँ पर स्टेप फोर में हम देखेंगे कि हमारे पास में कंडीशंस क्या क्या है। तो j equals to equals to i एक हमारी कंडीशन है, तो जो मैंने यहाँ पर स्क्वायर्स लगा रखे हैं वो हमारा हाईलाइट कर रहा है इसी कंडीशन को, j equals to equals to i। जैसे हमने यहाँ पर देखा i equals to equals to जब j है, मतलब जब हमारा i zero position पे, j zero position पे, तब हमें स्टार चाहिए। ओके, जब हमारा I one है तब भी हमें स्टार चाहिए एंड j है तब भी हमें स्टार चाहिए। ओके, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे j equals to equals to i को, एंड जो सर्कल वाला पार्ट है वो हाईलाइट कर रहा है, वो रिप्रेजेंट कर रहा है j equals to equals to lines minus i minus one. अब इसका कैलकुलेशन में एक बार हम देखेंगे। ओके, तो देखते हैं यहाँ पर हम, तो जब i equals to zero है तब हमें क्या चाहिए, five minus i minus one, मतलब हमारे लाइन्स थे फाइव, तो lines minus i minus one क्या हम क्या लिख सकते हैं, lines minus i minus one को five minus zero minus one, जो कि हमें देगा four. Okay, then I equals to जब वन है तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर five minus one minus one, जो हमें दे रहा है थ्री। ओके, जब उसके बाद में जब हम यहाँ पर आई इक्वल्स टू टू है तो हमें हम यहाँ लिख सकते हैं five minus two minus one, जो कि होगा हमारा टू। ओके, सेम हम करेंगे थ्री के लिए, five minus three minus one, two minus one, and हमें जो मिलेगा आंसर वो होगा हमारा वन। ओके, जब आई इक्वल्स टू फोर है तो five minus four minus one जो दे रहा है हमें one minus one equals to zero. Okay, तो जो हमें हमने जो रेंज फॉर्म बनाया था उसमें जो हमारा पहला पार्ट था, जब हम देख रहे थे वहाँ पर जो आई इक्वल्स टू जीरो था तो j equals to equals to zero, j equals to equals to one था जब आई इक्वल्स टू वन था, तो वो वाला कंडीशन हमारा सेटिस्फाई हो जा रहा है किस थ्रू, किस कंडीशन के through, j equals to equals to i के थ्रू। एंड जो हमारा सेकंड पार्ट था वो सेटिस्फाई हो जा रहा है किसके through, j equals to equals to lines minus i minus one. तो ये कंप्लीट एक्सप्लेनेशन था। अब हम क्या करेंगे, इसी कंडीशंस को लिखने वाले हैं हमारे फॉर लूप के अंदर। तो हम यहाँ लिखेंगे इफ, देन उसके बाद में हम यहाँ लिखेंगे j equals to equals to i और ऑपरेटर का यूज़ करेंगे, और यहाँ लिखेंगे हम j equals to equals to lines minus i minus one. Okay, तो ये कंडीशन जब सेटिस्फाइज हो रही है तब हमें क्या करना है, प्रिंट करना है हमारे स्टार को। ओके, तो हम यहाँ कर देंगे प्रिंट स्टार को, एंड देन अगर हमें ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है तो हम एल्स पार्ट में लिखेंगे प्रिंटफ, यहाँ पर हम प्रिंटफ यूज़ करेंगे एंड यहाँ पर हम दे देंगे सिंपली स्पेसेस। ओके, अब एक चीज़ और कि अगर हमें नेक्स्ट रो में अगर कुछ स्टार्स प्रिंट करने हैं तो उसके लिए स्लैश एन चाहिए होगा, नेक्स्ट लाइन चाहिए होगी, तो हमें हर एक कॉलम के बाद में क्या दे रहे होंगे, स्लैश एन।
मैंने स्लैश एन का यूज़ आपको बता दिया, जैसे कि स्लैश एन हमारा यूज़ होता है कर्सर को नेक्स्ट लाइन पर लाने के लिए या फिर कंट्रोल को नेक्स्ट लाइन पर लाने के लिए। ओके, अब हमारा जो प्रोग्राम है वो यहाँ पर हो चुका है। अब इसे अगर हमें फॉर्मेट करना हो या फिर हमें फॉर्मेटेड देखना हो, इसे बनाना हो, तो हम क्या करेंगे, सिंपली शिफ्ट प्रेस करेंगे, देन अल्ट प्रेस करेंगे, देन एफ प्रेस करेंगे, तो हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो फॉर्मेट हो जाएगा। अब इसे रन करने के लिए सबसे पहले हम टर्मिनल पर क्लिक करेंगे, देन न्यू टर्मिनल पर क्लिक करेंगे, तो हमारा टर्मिनल विंडो जो है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी एग्जीक्यूटेबल फाइल जो है वो प्रेजेंट नहीं है। तो अब इसे लाने के लिए सबसे पहले हमारी फाइल को कंपाइल करेंगे, GCC pattern underscore thirteen dot C. यहाँ पर हमारे पास में जो हमारी एग्जीक्यूटेबल फाइल है वो प्रेजेंट हो जाएगी। ओके, अब इसे लाने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपली ए प्रेस करेंगे, देन टैब प्रेस करेंगे, तो हमारी फाइल जो है वो यहाँ पर आ जाएगी एंड हमारा जो प्रोग्राम है वो रन हो जाएगा। अब यहाँ पर हम कुछ वैल्यूज़ देते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर देंगे फाइव, तो हमारा जो पैटर्न है वो हमें मिल चुका है यहाँ पे। ओके, सी एल एस कमांड का यूज़ करेंगे एंड टर्मिनल क्लीन करेंगे एंड अगेन कंपाइल करेंगे, देन रन करेंगे एक बार और, एंड यहाँ पर हम देंगे कुछ नंबर ऑफ वैल्यूज़, जैसे सपोज टेन दिया हमने यहाँ पर, तो हमारा जो पैटर्न है वो प्रिंट हो रहा है। ओके, अब उसके बाद में हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जब हम इवन वैल्यू दिए तो हमारे पास में यहाँ पे दो चीज़ें होने वाली है, मतलब यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, दो स्टार यहाँ पर मिल रहे हैं, दो स्टार यहाँ पर मिल रहे हैं। ये क्यों? क्योंकि हमने इवन नंबर ऑफ वैल्यूज़ दिए हैं। तो ये क्या है, हमारा जो प्रोग्राम है वो ये पता नहीं लगा पा रहा है कि हमें सेंटर क्या है, मतलब जो हमारा टू पोजिशन था, जैसे हमने फाइव दिया था, जैसे सपोज एक बार हम और दे के देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर हमारी फाइल रन हुई। अब यहाँ पर हमने फाइल दिया, तो जैसे कि हमारे जो रो सेकंड है उस पर जो ये पोजीशन है टू का जे पोजीशन, तो यहाँ पर ये क्या है, कॉमन है। ओके, तो ये क्या मिल रहा है, इसे इंटरसेक्शन पॉइंट मिल रहा है, तो ये क्या कर रहा है, एक ही स्टार को यहाँ पे प्रिंट कर रहा है। तो जैसे अगर हम यहाँ पर ऑड नंबर ऑफ वैल्यूज देते हैं, अगर हम कोई भी बड़ा ऑड नंबर ऑफ वैल्यू दे रहे हैं तो हमारा जो प्रोग्राम है वो यहाँ पर रन हो जाएगा। जैसे सपोज अगर मैं यहाँ पे फिफ्टीन देता हूँ तो यहाँ पर देखिए हमारा जो पैटर्न है वो हमें अवेलेबल है। ओके, तो इवन नंबर प्रोग्राम के लिए भी सेम है, मतलब पर हमें वहाँ पर क्या मिलने वाला है, दो स्टार मिलने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पर एक बार और प्रोग्राम को रन करने वाले हैं हम, एंड यहाँ पर हम देंगे अब सपोज सेवन, तो हमारे पास ये देखिए हमारा जो पैटर्न है वो अवेलेबल है। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। ये प्रोग्राम बहुत सिंपल था, अगर आप इसे प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी ऐसे स्टार पैटर्न्स फॉर्म कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना एंड कमेंट करना कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।